हला अब्रिवान नमस्ती मेरा चैनल में आप सबी को स्वागत है आज मैं कद्दू की पत्ते की बहुती बरिया यम्मी टेस्टी सब्जी बनाई हूँ बहुती सिंपल तरीका से बनाई हूँ इसमें कोई मसाला नहीं है वोल भी बहुत कम से healthy सब्जी बनाई हूँ तो ये कद्दू के पते है अब इसे मैं अच्छे से काट लूँगी छोटे-चोटे करके देखिए छोटे-चोटे करके काट लिया है और दूओ भी लिया है तो इसका लिए मैंने अधरा गलसून का ये पेश्ट ले लिया है थोरी जो साथ में एक पियास भी काट लिया है देखि और सुखा में चदो डालूंगी और आप डालूंगी पियाज और पियाज को मैं भून लेती हूँ इस हलका से अभी उसका बाद ये अद्रगला सुन का पेश भी डाल दिया अभी साथ में दोनों को सभी को अच्छे से मैं भून लेती हूँ पहले बहुत ही सिंपल तरीका से बनाई हूँ ना इसमें मसाले जाएगी ना कोई ओल जयादा कुछ नहीं एकदम बिल्कुल सिंपल तरीका से है अब डाल दे हूँ स्वादनुसार नमक जिसे भी साथ में मिक्स कर देती हूँ और ये बहुत ही टेस्टी बनेगी ये पमकीन की पत्त डेकी सब्जी को आप डालोंगी में देखिए सारा सब्जी में डाल के इसे में और ग्रिन वेजीटेबल है इसे भी हल्ड का लिए बहुत ही अच्छा है एल्दी है और वह भी बिना मसाले में बना रही हूँ एकदम सिंपल तरीका से ये तो पूरे हल्डी बन जाएगी पत कर देखिए मैं इसे मिक्स कर घृए हूं हो अब यह दकाओंगे पास सक निट आपने पानि सोरेगा अच्छ से देखिए सद मिनित आने डग के पकाई थी इतना सारा पानी चों रहा है अपना पानी और देखिए इस ब्दू के पत्ते भी बहुत अच्छे से गल चुका है, एकदम कम हो चुका है, देखिए, सॉफ्ट हो चुका है, और बहुत ही बरिया कुस्बू भी आ रहा है, और अब मैं इसे और ढख के पकाऊंगी पास मिनिट, देखिए पास मिनिट बाद, पानी और भी है, इस सारा पानी में सुखा इसका, और आप मैं इसे बिना ढख के ही पकाऊंगी पानी सुखने तक, देखिए बिना ढख के ही बनाई हूं मैं इसे, अभी पानी सुख चुका है, देखिए बरिया से, देखिए अच्छे से पानी पुरा सुख चुका है, और अभी ये बन के रेडी है, आप लोग इसे चावल का साथ ये रोटी का साथ खा सकते हो, बहुत ही बड़िया लगेगा चावल का साथ भी, रोटी का साथ भी, तब मैं इसे चुले से निकाल लेती हूं, तो गाइस बताईए आप लोगों कैसा लगा मेरा सिंपल रिसीबी कद्दू के पत्ते की सबजी, आप लोगों कैसा लगा जरूर बताईएगा, अच्छा लगा तो लाइक सेर सेस्क्राइब जरूर कर दीजिएगा, आज का वीडियो यही इन करती हूं, बाई बाई